आप भी 4-5,000 रुपया खर्च करके 38-9,000 रुपया सिर्फ एक महिने में 30-35 दिनों में लेना चाहते हैं तो कैसे लें तो आपको बताएंगे कि आप एक महिने में 5,000 रुपया खर्च करके 30-35 रुपय मुनाफा ले सकते हैं और सिर्फ 30-35 दिनों में आपकी फसल मंडी के लिए तयार हो जाएगी और वो मंडी में सभी लोग अच्छी तरह से सभी खरिदते हैं और अच्छी उसकी सब्जी बनाते हैं और सभी खाते हैं एक महिने में ही आपकी सब्जी तयार हो जाएगी और आपको मुनाफ़ा मिलेगा 80-90,000 रुपे और खर्चा करना है सिर्फ 5,000 रुपे 4-5,000 रुपे खर्चा करना है आपको फसल लगानी है जो आपको एक महिने में कि अच्छी मुनाफ़ा देगी और वह फसल है मेथी जो हरी मेथी सबजी के लिए बोते हैं जो एक महीने में तैयार हो जाती है खेत पर और वह मंडी में बिकने के लिए तैयार तो आपको सिर्फ 5,000 रुपे खर्चा करना है 5,000 रुपे क्यों करना है कि आपको 2-1,000 रुप का बीज लगेगा उसमें 15-20 किलो एक बीगे के लिए चाहिए तो आपको पहले अच्छे खेत को हकाई जुताई करकर उटाई उटाई करकर समतल बिशेत बना कर क्यारी बनाना है और उसमें आप मेथी को उड़ा दीजिए फिर कुछ दंताली से उसको ऐसा ओड़ दीजिए कि आपकी मेथी बाहर नहीं रहे और जमीन में मिट्टी में अच्छी दब जाए और उसमें आप पानी छोड़ दीजिए अगर आपके पास गोबर की खाद हो तो वो भी डाल सकते हैं फिर आप उसमें उड़ा कर पानी पिला दीजिए आपकी एक महिने में मेथी तयार हो जाएगी उसमें सिर्फ क्यवल मच्छर लगते हैं और आपको मच्छर लगा सकते हैं सिर्फ आपको एक महिने में मिल जाएंगे और सिर्फ खर्चा के तना आएगा चार से पांस में रुपे और ज्यादा खर्चा नहीं है और दार टाइम नहीं है, सिर्फ एक महिना लेना है, और एक महिने में 5000 खर्च करके, आपको 80-90-90 रुपय कमाना है, मेथी बोना है, उसका टाइम अभी चालू होने वाला है, आप 20 सितमबर के बाद उसका टाइम है, मेथी लगा सकते हैं, और अच्छा एक महिने में ही इनकम सकते हैं अगर आप गहूं लगाएंगे 15 कुंटल गहूं हो गए आपके 2000 के बाउ से 30 जारीव बनेंगे और वो चार महीने लगेंगे उसमें और अगर मेथी लगाएंगे आप तो एक महीना में वो लगेगा और कि महीने में 70-70 जार रुपे आप कमा सकते हैं जोंकि मेथी उस टाइम सुरू स्टाइटिंग में 80-100 रुपे किलो बिक्ती है तो एक मिनिममं 50-60 रुपे तो भीक्तना ही हैं उससे कम तो भीक्ती नहीं है और मेथी सुरू स्टाइटिंग में बहुत सभी लोग खाते हैं तो रिमांड भी भोत रहती हैं आप एक खटे मजदूर करकर बड़ी मंडियों में भी लगा सकते हैं इन दो ले जाईए रतलाम ले जाईए एक दिन में पुरा खेत खाली हो जाएगा और आप फिर से उसकी हकाईच उताई करकर दूसरी फसल ले सकते हैं तो एक महिने में इसी करें कमेंड करें और चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाईए कि जो भी हम वीडियों ढलेंगे एक हैति किस्तानी से जूड़ी हुई और कौन सी फसल बोना है किस टाइम पर बोना है कित्ता कर्चा है वह सब जानकारे आपक झाल झाल